Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया फूले फूले नरम और टेस्टी आलू के परांठे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आलू के परांठे तो हम वैसे सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन अगर आप इसमें ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे और इस तरह से बनाएंगे तो आलू के परांठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। इसके लिए हम एक बाउल में तीन कप गेहूं का आटा ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक। ये मैंने सेंधा नमक डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक नरम डो तैयार करेंगे। जो आटा है वो बहुत ज़्यादा ना तो सख्त होना चाहिए ना बहुत ही ज़्यादा मुलायम। आपको जैसे नॉर्मल डो होता है बिल्कुल वैसे ही तैयार करना है। बस इस बात का ध्यान रखना है कि हमें इसे बहुत अच्छे से मलना है ताकि इसमें बहुत ही अच्छे से लचीलापन आ जाएगा और जब आप इसे स्टफ़ करेंगे तो आलू के साथ-साथ ये पूरा जो परांठा या आटा भी फैलेगा, तो जो परांठा होगा वो बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। और अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल, या आप चाहें तो घी या बटर भी डाल सकते हैं। और फिर से इसे मलेंगे ताकि ऑयल आटे के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और जो आटा है वो बहुत ही ज़्यादा चिकना हो जाता है इससे। और ये देखिए हमारा आटा बहुत ही लचीला और बहुत ही स्मूथ हो चुका है। अब हम इसे इस बाउल में डाल देंगे और ऊपर हम इसे गीले कपड़े से ढक देंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और जैसे ही आप आलू सारे उबाल लें, उनका सारा पानी निकाल दें, उन्हें पानी में ना पड़े रहने दें और उन्हें ठंडा करने के लिए ठंडे पानी में भी बिल्कुल ना डालें। ऐसा करने से वो पानी एब्जॉर्ब कर लेते हैं और जो स्टफिंग होती है वो पतली हो जाती है। और आप इसे अगर ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे फ्रीज़र में रख के ठंडा कर सकते हैं। अब हम इन्हें मैश कर लेंगे और इसे हमने बिल्कुल ठंडा कर लिया है। हमारे आलू ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का प्याज जो हमने बिल्कुल बारीक कट ली है, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे और ये है तीन से चार चम्मच हरा धनिया। हरा धनिया आप गीला बिल्कुल भी ना डालें। हरे धनिया को पहले से ही धोकर आप जाली पर रख लें ताकि उसका सारा पानी एक्स्ट्रा निकल जाए। ऐसा करने से भी आपकी स्टफिंग पतली नहीं होगी। अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अनारदाना डालेंगे। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैं एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ। और एक छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच ही कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और ये है तीन से चार बड़े चम्मच पोहा। पोहा जो आपको मार्केट से इजीली मिल जाता है, इसे मैंने ग्राइंडर जार में पीस कर इसका पाउडर बना लिया है। इसको डालने से जो ये जो सारे आलू का मॉइस्चर ये एब्जॉर्ब कर लेता है और जो परांठे होंगे वो इजी होंगे हमें बेलने में और स्टफ़ करने में। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारी ये स्टफिंग बिल्कुल तैयार है, लेकिन अभी हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और जो पोहा है वो भी थोड़ा सा फूल जाएगा क्योंकि वो आलू का मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा। और ये देखिए हमारी जो स्टफिंग है वो अच्छे से सेट हो चुकी है और आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इन दोनों की इस तरह से लोई बना लेंगे। अब सबसे पहले हम आटे को बेलेंगे इस तरह से।
और अब हम इसके अंदर ये आलू का स्टफिंग रखेंगे, ऊपर थोड़ा सा आटा डालेंगे और इसे चारों तरफ से इस तरह से सील कर लेंगे। और अब हम इसे बेल लेंगे। सूखा आटा लगाते हुए हम इसे हल्के हाथों से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेशर देके नहीं बेलेंगे। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये हम बेलना इतना आसान हो जाता है कि ये बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं फटेगा। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो जैसे नॉर्मल रोटी आप बेलते हैं, इसे बेलना उतना ही आसान हो जाता है। ये देखिए, तवा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर परांठा डाल देंगे, फिर इसे पलट देंगे एक साइड से पकने पर। अब हम इसके ऊपर देसी घी डाल देंगे। आप चाहें तो बटर या ऑयल भी लगा सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया फूल के तैयार हो रहा है। और इसे पलटे से हल्का हल्का दबाते हुए इसे दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। और पोहे का पाउडर डालने से जो आलू के टेस्ट में ज़रा भी फ़र्क नहीं आता, बिल्कुल भी पता नहीं चलता और साथ ही ये हेल्दी भी है। इसी तरह से मैं आपको दूसरा भी परांठा बना के दिखा रही हूँ। ये आलू की स्टफिंग रखेंगे, ऊपर थोड़ा सा आटा डालेंगे और चारों तरफ से आटा उठाते हुए हम इसे बीच में लाकर सबको एकदम जोड़ देंगे, आपस में सील कर देंगे इसे और फिर हम इसे बेल लेंगे। और पोहे की वजह से और आटे की वजह से इसे बेलना इतना आसान है, आप देख सकते हैं। आप बहुत जल्दी बिना किसी टेंशन के आप आलू के परांठे बना सकते हैं। और हमने इसमें काफ़ी सारी स्टफिंग भरी है। और आप घी लगाते हुए इसे सेक लेंगे। ये देखिए, एक के बाद एक सारे परांठे भी इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से फूलते हैं और बहुत ही बढ़िया बनते हैं। तो आप ये ट्रिक अपने घर में ज़रूर अपना कर देखें। और ये मैं आपको एक परांठा खोल के भी दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसकी स्टफिंग कितनी बढ़िया और मसालेदार और टेस्टी लग रही है। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें। And now thanks for watching.